Hello and welcome to hope Tushant Yadav. Let's begin this beautiful course on Indian economy. आइए भारत की अर्थव्यवस्था को समझते हैं एकदम बेस से, जीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे। सर जो इसका पहला चैप्टर मैं आज आपको पढ़ाने वाला हूं, GDP and related concept. Sir यही बेस है, आपको अगर कुछ भी नहीं आता है तो डू नॉट वरी, हम एकदम जीरो से स्टार्ट करेंगे और इस बेस के ऊपर पूरी बिल्डिंग बनाएंगे और आपको बहुत मजा आएगा। आर यू एक्साइटेड और नॉट? आप एक्साइटेड हैं या नहीं? कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए यस सर हम एक्साइटेड हैं। तो शुरू करें, नोटबुक और पेन के साथ तैयार हैं आप लोग? लिखिए UNIT 1 LEC 1, टाइटल डाल लीजिए INDIAN ECONOMY COURSE UNIT 1 LEC 1, ताकि जब आप रिवाइज करें तो आपको पता हो कि कहां पर कौन सी चीज है, तो आप तुरंत उस चीज को अगर भूल भी जाएं कॉन्सेप्ट को तो तुरंत आके वहां पर रिवाइज कर लें। तो इस ढंग से हम स्ट्रक्चर्ड वे में चलेंगे, ठीक है। सर पिछली क्लास में हमने आपको सिलेबस बताया था कि पहले यूनिट जो होगी GDP and related concept, दूसरी होगी मॉनेटरी पॉलिसी। सर एक यूनिट हम इसमें डालना भूल गए थे, पीपीटी की स्लाइड मिस हो गई थी, और एक यूनिट जो हम डालना भूल गए हैं वो है कैपिटल मार्केट, यानी शेयर मार्केट भी हम आपको पूरा समझाएंगे, कैपिटल मार्केट पूरा पढ़ाएंगे। दूसरा यूनिट है मॉनेटरी पॉलिसी, देखिए, तीसरी है fiscal policy and government budgeting, चौथी इन्फ्लेशन, पांचवी foreign investment in India, foreign exchange management, poverty and unemployment, international organisations, capital market. तो सर ये स्लाइड हमने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट किया, जो पीपीटी उसमें इंक्लूडेड है, पर हम उस दिन वीडियो में बताना वो स्लाइड नहीं थी तो हम बताना भूल गए, मिस कर गए। तो यूनिट 9 भी हम आपको जरूर पढ़ाएंगे, capital market, basic concept of capital market, debt market in India and relationship between capital market growth and GDP growth. तो सर जो आज पहला चैप्टर हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है GDP and related concept. Are you ready? Are you excited? Notebook और पेन ले लिया है ना सर? UNIT 1 LEC 1 डाल लीजिए और स्ट्रक्चर्ड वे में चलेंगे सर, एकदम ऑफलाइन क्लास की तरह आपको लगेगा, ये हमारा वादा है आपसे। आइए स्टार्ट करते हैं GDP and related concept UNIT 1। Sir ये GDP किस बला का नाम है? सर GDP का फुल फॉर्म क्या है? Gross domestic product. हिंदी में क्या बोलते हैं सर? हिंदी वालों के लिए सकल घरेलू उत्पाद। थोड़ी सी हिंदी का भी प्रयोग करूंगा ताकि जो हिंदी मीडियम है वो उनको ऐसा ना लगे कि उनको लेफ्ट बिहाइंड कर दिया गया है। थोड़ी सी हिंदी, लेकिन पूरा कोर्स वैसे इंग्लिश में है, मैं आपको डिक्टेशन भी इंग्लिश में ही करवाऊंगा, तो डू नॉट वरी, आपको सब कुछ समझ में आएगा, कॉन्सेप्ट समझ में आएंगे। उसके बाद मैं आपको डिक्टेट भी करवाऊंगा, फैक्चुअल इंफॉर्मेशन भी दूंगा, डू नॉट वरी, आप बस देखते जाइए, ठीक है। तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है क्या सर, पहले ये समझते हैं, पहले इसी के नाम में इसका मतलब समझते हैं। तो कहां की बात हो रही है? डोमेस्टिक की बात हो रही है, ठीक है, और प्रोडक्ट की बात हो रही है। सकल मतलब होता है एग्रीगेट, यानी कुल मिलाकर। ग्रॉस मतलब होता है एग्रीगेट, यानी कुल मिलाकर। तो अब डेफिनेशन सुनिएगा सर, मान लीजिए ये इंडिया की बाउंड्री है, ठीक है सर, ये हमारी, हमारा इंडिया घर है और ये घर की बाउंड्री है, और इस बाउंड्री के अंदर गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है, उत्पादन हो रहा है। कैसे सर? किसान आलू भी पैदा कर रहा है और नाई बाल भी काट रहा है, यानी नाई सर्विस भी दे रहा है, और किसान जो आलू पैदा कर रहा है वो गुड्स का प्रोडक्शन कर रहा है। तो सर दोनों चीजें हो रही हैं, गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है, लेकिन कर कौन रहा है सर? जो इंडिया में फॉरेनर्स हैं वो भी कर रहे हैं और इंडियंस भी कर रहे हैं, दोनों के द्वारा किया जा रहा है। लेकिन सर यहां पर याद रखने वाली चीज कौन सी है? डोमेस्टिक। घर की बात कर रहे हैं, यानी हम बाउंड्री को हमेशा याद रखेंगे। बाउंड्री के भीतर गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है, किसी के भी द्वारा किया गया हुआ। तो GDP की डेफिनेशन क्या है सर? ये the total final value of the total final value of goods and services produced within the boundary of a nation in one year is known as GDP of that nation. यानी भारत की बाउंड्री के भीतर कुल कितना, जितना भी किया गया हुआ गुड्स एंड सर्विसेज का उत्पादन है उसे हम कहेंगे भारत का सकल घरेलू उत्पाद। ठीक है सर, तो अकाउंटिंग ईयर याद रखेंगे, यानी एक साल याद रखेंगे, किसी भी एक साल में जो फाइनेंशियल ईयर होगा या अकाउंटिंग ईयर होगा उसको याद रखेंगे कि उस समय की बात कर रहे हैं, एक पीरियड ऑफ टाइम की बात कर रहे हैं, उसमें भारत की बाउंड्री के भीतर जितना भी गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन किया जाएगा उसको भारत का GDP कहेंगे, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। क्लियर और नॉट? यहां तक क्लियर है? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट समझ में आया? तो सर अगर ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट ये है तो सर GNP जिसे हम कहते हैं ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, वो क्या है? देखिए यहां पे नेशनल्स की बात हो रही है, नेशनल प्रोडक्ट, यानी सर इसमें हमको क्या काउंट करना है? इंडियन रेजिडेंट्स का। जो इंडियन रेजिडेंट्स हैं सर उनका काउंट करना है कि उनके द्वारा कितना गुड्स एंड सर्विस का प्रोडक्शन हुआ है। और सर कहां काउंट करना है? पूरे वर्ल्ड में, यानी सर पूरे वर्ल्ड में यहां पे इंडिया है, इंडिया में जो इंडियंस हैं, इंडियन रेजिडेंट्स हैं उनके द्वारा, और जो बाहर भी इंडियंस हैं कहीं पर भी हो पूरे वर्ल्ड में, उनके द्वारा कुल किया गया हुआ जितना भी total final value of goods and services का प्रोडक्शन वो करेंगे वो भारत का ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट कहलाएगा। तो सर केवल इंडियंस को काउंट करना है, यानी इंडिया में भी इंडियंस को काउंट करना है, इंडियन रेजिडेंट्स को, और बाहर पूरे वर्ल्ड में जितने भी इंडियन रेजिडेंट्स हैं उनको भी काउंट करना है। यानी नेशनल में केवल इंडियन रेजिडेंट्स को ही काउंट करना है, उनके द्वारा कितना किया गया हुआ गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन है उसको हम कहेंगे ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। तो सर GDP क्या है? GDP में याद रखना है डोमेस्टिक, यानी सर डोमेस्टिक मतलब बाउंड्री के भीतर, है ना, कोई भी हो, फॉरेनर्स हो या इंडियंस हो, उन दोनों के द्वारा मिलाया गया हुआ टोटल गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन कहेंगे GDP. और GNP में याद रखना है सर नेशनल्स के द्वारा, यानी इंडियन रेजिडेंट्स के द्वारा जितना भी किया गया हुआ होगा, वो कहीं पर भी हो सर, इंडिया में हो या आउटसाइड इंडिया हो, केवल इंडियन रेजिडेंट्स होने चाहिए, उन सब का कुल मिलाकर जितना भी गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करेंगे वो, उसको बोलेंगे GNP of that nation. Clear और नॉट? GDP एंड GNP ये आपको क्लियर हुआ या नहीं? कमेंट बॉक्स में बताइए हमको। सर अगर GDP से अगर हमको GNP निकालना हो तो हम क्या करें? तो सर मान लीजिए ये वर्ल्ड है, दिस इज वर्ल्ड, और ये इंडिया है। इंडिया में फॉरेनर्स भी हैं और इंडियंस भी हैं। Foreigners in India, Indian residents, और इंडिया में जो इंडियंस है वो तो हैं, और जो इंडिया के बाहर जो इंडियंस है वो इंडियन आउटसाइड है। ठीक है, तो समझ रहे हैं? यानी मान लीजिए ये इंडिया है, बड़ा सा बना देता हूँ, यहाँ पे फॉरेनर्स भी हैं, इंडियंस भी हैं। तो फॉरेनर्स इन इंडिया ये है एफ आई, ठीक है, और इंडियंस जो इंडिया में है वो है आई, और ये जो इंडियंस बाहर हैं वो है इंडियन आउटसाइड। तो सर सोच कर बताइए कि GDP में हम ऐसा क्या करें कि GNP निकल आए, सोचिए और बताइए। सर देखिए GDP में आप क्या कीजिए, GDP में कौन कौन से इंक्लूडेड है? फॉरेनर्स भी इंक्लूडेड हैं और इंडियंस भी इंक्लूडेड है। तो फॉरेनर रेजिडेंट्स जो हैं इंडिया में, जो इंडिया में हैं, उनको हटाइए। तो सर अब ये क्या बता, GDP माइनस एफ आई, ये क्या है सर? इंडिया में जितने भी इंडियंस हैं उनके द्वारा, और इसमें बाहर जो इंडियंस हैं उनको इंक्लूड कीजिए, इंडियन आउटसाइड को भी इंक्लूड कीजिए। अब ये क्या निकल के आया सर? पूरे इंडियंस रेजिडेंट्स के द्वारा जितना भी total value of goods and services का प्रोडक्शन है वो निकल के आया। यानी ये क्या है sir? GNP of that nation. समझ में आया या नहीं सर? GDP में आप जो फॉरेनर्स इंडिया में है उनको हटा दीजिए, फॉरेन रेजिडेंट्स जो इंडिया में है उनको हटा दीजिए, और जो इंडियंस बाहर हैं उनको इंक्लूड कर लीजिए। तो सर GNP निकल आएगा या नहीं निकल आएगा? क्योंकि सर इसमें तो फॉरेनर्स प्लस इंडियन दोनों थे ना, तो ये तो हमको हटा दिया हमने, इंडिया में इंडियंस बचे ये और इंडियन आउटसाइड वाले जोड़ दिए हमने, तो GNP निकल आया। टोटल इंडियन रेजिडेंट्स के द्वारा किया गया हुआ total final value of goods and services का प्रोडक्शन वो हो गया GNP. सर रट्टाफिकेशन नहीं करना है, रट्टाफिकेशन नहीं करना है, आपको कॉन्सेप्ट याद रखने हैं कि कैसे निकालेंगे। ठीक है सर, इस चीज को जो बोलते हैं हम, इसको बोलते हैं net factor from abroad. Sir net factor from abroad क्या मतलब हुआ? यानी net income, income from foreign to India, foreign to India minus net income from India to, India to foreign.
तो सर ये क्या है, net income from foreign to India, India में कितना आया बाहर से, सर वो क्या है, आईओ। और ये क्या है sir, net income from India to foreign, तो भारत से कितना गया वो क्या है, एफआई। तो सर GDP को हम लिख सकते हैं ये कि GDP plus net factor from abroad is equal to GNP. Yes और नो? सर समझ में आया या नहीं आया? समझ में नहीं आया तो लिखिए नो सर, हमको GDP और GNP वाला वो कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया, जो भी समझ में नहीं आया है आपको सर अगली क्लास में हम उसको फिर से समझाएंगे। जब तक आपको समझ नहीं आ जाएगा तब तक हम आपको समझाएंगे, इस बात की गारंटी है। तो GDP में आपने किसको हटाया, फॉरेनर्स को हटाया, जो इंडिया में थे उनको हटाया, और जो इंडियंस आउटसाइड थे उनको जोड़ दिया। सर इसी को बोलते क्या है, नेट फैक्टर फ्रॉम अब्रॉड। इसी को क्या बोलते हैं sir, net factor from abroad is equal to GNP. ठीक है, इतना क्लियर है या नहीं? अगर सर आपको इतना क्लियर है तो मेरा एक सवाल बताइए कि GDP में और GNP में कौन बड़ा होगा? GDP बड़ा होगा GNP से या GDP छोटा होगा GNP से, या दोनों बराबर होंगे? आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में बताइए कि GDP बड़ा होगा GNP से या छोटा होगा या बराबर होगा। बताइए सर, सोच के बताइए। सर एक बात का याद रखिएगा, रेमिटेंस को इंक्लूड मत कीजिएगा। इंडिया सबसे नंबर वन पर है रेमिटेंस में, भारत रेमिटेंस के मामले में सबसे आगे। बहुत पैसा इंडियंस जो होते हैं बाहर वो पैसा घर भेजते हैं हमारे। सर रेमिटेंस जो होता है वो होता है ट्रांसफर पेमेंट। आपको नहीं पता ट्रांसफर पेमेंट क्या होता है, कोई बात नहीं, हम आगे समझाएंगे आपको, सब चीज समझाएंगे। ये ट्रांसफर पेमेंट होता है, ना ये GDP में इंक्लूड होता है ना ही GNP में इंक्लूड होता है। सर ये ट्रांसफर पेमेंट है, वन वे पेमेंट जो होती है, ये ना ही GDP में इंक्लूड है ना ही GNP में इंक्लूड है। तो सर इसको तो ध्यान में रखकर मत सोचिएगा कि GNP बड़ा है GDP से। सर ये GDP बड़ा है GNP से। सर क्यों? क्योंकि ये नेट फैक्टर फ्रॉम अब्रॉड ये नेगेटिव है। इसका मतलब ये है कि जो फॉरेनर्स जो इंडिया में हैं वो ज्यादा पैसा बाहर ले जाते हैं और जो इंडिया वाले बाहर हैं वो कम पैसा इंडिया में लेकर आते हैं। तो सर ये जो आई ओ माइनस एफ आई है ये नेगेटिव आता है, और GDP में अगर कुछ नेगेटिव करेंगे, मान लीजिए एक्स नेगेटिव एक्स है इज इक्वल टू GNP, तो सर ये GDP से तो छोटा ही आएगा ना GNP, क्योंकि GNP की वैल्यू क्या होगी, GDP माइनस समथिंग, तो वो GDP से तो छोटी होगी ना सर। तो GDP हमेशा बड़ा होगा GNP से इंडिया के केस में। अभी इंडिया के केस की बात कर रहे हैं हम, इतना क्लियर है या नहीं? GDP will be more than GNP of that of India. और सर अगर आप भूल जाएं कभी, कॉन्सेप्ट भूलिएगा नहीं वैसे, अगर गलती से भूल जाएं तो ट्रिक याद रखिएगा कि डी जो होता है अल्फाबेट में पहले आता है और एन बाद में आता है, है ना। तो D will be always greater than N, यानी GDP will be greater than GNP. इतना क्लियर है या नहीं?
सांस ले लीजिए, आराम से सोच लीजिए कि GDP क्या है, टेरिटरी बाउंड्री के भीतर किसी के द्वारा भी किया गया हो, फॉरेनर्स और इंडिया है दोनों हैं, किसी के द्वारा किया गया हो टोटल गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन, उसको बोलेंगे GDP. GNP केवल इंडियन रेजिडेंट्स के द्वारा जितना भी किया गया हुआ टोटल गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन, वो कहीं पर भी हो, वर्ल्ड में कहीं पर भी हो, उसको बोलेंगे हम GNP of that nation. Sir lecture में अगर आपको मुझे आपको लग रहा है कि मैं स्लो पढ़ा रहा हूं तो आप यूट्यूब के ऑप्शन से तेज कर सकते हैं, अगर लग रहा है तेज पढ़ा रहा हूं तो स्लो कर सकते हैं। जैसा भी आपका फीडबैक है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, हमको पता चले ना हम कैसा आपको तेज लग रहा है या धीमे लग रहा है, है ना। ये क्लियर हुआ या नहीं, GDP एंड GNP क्लियर है या नहीं, ठीक है सर। अगर GDP एंड GNP क्लियर है तो सर टेक्निकल अब डेफिनेशन लिखना शुरू कर दीजिए। लिखिए GDP क्या है, नोटबुक में लिखना शुरू कीजिए। The total value of, total value of, sir ये डिक्टेशन है, final goods and services produced in domestic territory of an economy in a given accounting year or financial year is called GDP of that nation. लिख लीजिए, total value of final goods and services produced in domestic territory of an economy in a given accounting year or financial year is called GDP of that nation. यहां पर सर तीन चीजें समझने वाली बात है कि sir final goods and services किसे कहते हैं, है ना, डोमेस्टिक टेरिटरी क्या है, और ये अकाउंटिंग ईयर और ये फाइनेंशियल ईयर क्या है। सर फाइनेंशियल ईयर क्या है, एक अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च के बीच का जो टाइम होगा उसे हम क्या बोलेंगे, financial year. Sir calendar year क्या होता है, एक जनवरी से इकतीस दिसंबर का जो टाइम पीरियड होता है उसको बोलते हैं कैलेंडर ईयर। तो अकाउंटिंग ईयर कुछ भी हो सकता है, कैलेंडर ईयर भी हो सकता है, फाइनेंशियल ईयर भी होता है। इंडिया के केस में क्या है सर, फाइनेंशियल ईयर है, है ना। तो हमारा जो फाइनेंशियल ईयर कैसे स्टार्ट होता है, एक अप्रैल दो हज़ार बीस से जो ये वाला चल रहा है वो होगा थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार इक्कीस तक, ये फाइनेंशियल ईयर है हमारा। अब यहां पर दो चीज समझने वाली है कि फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज क्या है और डोमेस्टिक टेरिटरी क्या है। तो सर हेडिंग डाल लीजिए डोमेस्टिक टेरिटरी। अब थोड़ा थोड़ा टेक्निकल हो रहे हैं GDP में, तो GDP का एकदम जो क्रूड लेवल में समझाना होता है मैंने आपको समझा दिया। अब थोड़ा सा टेक्निकल समझते हैं कि डोमेस्टिक टेरिटरी में इंक्लूड क्या-क्या होता है, है ना। थोड़ा सा अंदर जाते हैं।
Domestic territory, sir domestic territory में क्या क्या आएगा? देखिए पहले तो आएगा land and plus sea boundary. तो जो इंडिया की, अगर इंडिया की GDP की बात कर रहे हैं, उसकी डोमेस्टिक टेरिटरी क्या है इंडिया की, तो लैंड में तो जो है तो वो है, और सी बाउंड्री क्या है सर? 12 नॉटिकल माइल्स इंडिया की टेरिटरी होती है ना, 12 nautical miles. United Nation clause जो है सर लॉज ऑफ सीज में, उसमें क्या है सर? 12 नॉटिकल माइल्स। तो लैंड प्लस सी बाउंड्री इतना हो गया हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी। प्लस दूसरी, जहां पर aircraft plus ship operated by resident of India, तो जहां पे इंडिया के रेजिडेंट्स एयरक्राफ्ट और शिप ऑपरेट कर रहे हैं वो भी इंडिया की डोमेस्टिक टेरिटरी में काउंट होगा। सर समझ रहे हैं? यानी वो जहां पर भी होंगे एयरक्राफ्ट और शिप ऑपरेट कर रहे होंगे, वो जो भी एरिया होगा वो किस टेरिटरी में आएगा? इंडिया की डोमेस्टिक टेरिटरी में आएगा। यानी सर वो GDP में कैलकुलेट होगा, वो GNP में कैलकुलेट नहीं होगा, इसलिए डोमेस्टिक टेरिटरी बता रहा हूं मैं आपको। तो aircraft and ship operated by residents of India. तीसरी चीज, जहां पे natural gas and oil platforms है हमारे, जो इंडिया के रेजिडेंट्स जो हैं वो ऑपरेट कर रहे हैं, यानी natural gas and oil platform operated by the residents of India, वो जहां पर वो चीज कर रहे हैं वो भी हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी होगी। एंड फाइनल, जो हमारी एम्बेसी हैं एंड जो कॉन्सुलेट्स हैं उसको भी डोमेस्टिक टेरिटरी के डेफिनेशन में काउंट किया जाएगा। तो सर डोमेस्टिक टेरिटरी में क्या-क्या आता है? Land and sea boundary okay, लेकिन जहां जहां पे Indian residents aircraft and ship operate कर रहे होंगे वो भी डोमेस्टिक टेरिटरी है। जहां पे हमारे ऑयल प्लेटफॉर्म्स और नेचुरल गैस होगा वो भी डोमेस्टिक टेरिटरी है। जहां पर हमारी एम्बेसी है, जहां पे हमारे कॉन्सुलेट्स हैं वो भी डोमेस्टिक टेरिटरी है। कहने का मतलब सर ये कि अगर यूएसए में, ये यूएसए मान लीजिए, ये इंडियन एम्बेसी है, तो सर ये हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी है। यहाँ पे जो जितने ये अगर एम्बेसी हमारी, तो ये डोमेस्टिक टेरिटरी है हमारी इंडिया की, इंडिया की डोमेस्टिक टेरिटरी है सर ये। यानी यहां पर जो भी गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होगा वो इंडिया की GDP में काउंट होगा सर, इंडिया की GDP में काउंट होगा। लेकिन तो अमेरिका की GDP में ये एरिया, ये उसकी डोमेस्टिक टेरिटरी में नहीं आएगा, ये काउंट नहीं किया जाएगा अमेरिका की GDP में। पर सर ये डोमेस्टिक टेरिटरी ऑफ इंडिया है क्योंकि इंडियन एम्बेसी है, तो ये इंडिया की GDP में काउंट होगा। लेकिन सर अगर यहां पर कोई अमेरिकन काम कर रहे हैं, अमेरिकन, अमेरिकन काम कर रहे हैं यहां पर, तो वो अमेरिका की GNP में जरूर काउंट होगा।
क्यों सर? क्योंकि वो नेशनल्स जब वो अपना GNP निकालेंगे तो अमेरिकन रेजिडेंट्स कहीं पर भी हो, तो अगर इंडिया की डोमेस्टिक टेरिटरी के भीतर भी होंगे तो उनकी GNP में तो काउंट होगा, GNP ऑफ अमेरिका में ये काउंट होंगे जो अमेरिकन रेजिडेंट्स इंडिया की डोमेस्टिक टेरिटरी में काम कर रहे होंगे। इंडिया की डोमेस्टिक टेरिटरी है ना, इंडिया की एम्बेसी यूएसए में भी है, तो भी क्या हुआ, वो इंडिया की एम्बेसी है इसलिए डोमेस्टिक टेरिटरी है इंडिया की, तो इंडिया की GDP में काउंट होगा और वहां के जो इंडियंस, जो अमेरिकन हो गए वो अमेरिकन की GNP में काउंट होगा। गॉट इट और नॉट? कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है सर? एम्बेसी एंड कॉन्सुलेट्स, तो डोमेस्टिक टेरिटरी के भीतर क्या क्या है? Land plus sea boundary, aircraft and ship operated by the residents of India, natural gas and oil platforms, embassy and consulates. इतना क्लियर है या नहीं? ठीक है इतना? यस सर, आगे चलें। ठीक है भाई, अब हमको समझना है कि फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज क्या होता है। फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज क्या होता है, ये चीज समझनी है। तो GDP की डेफिनेशन में हम फाइनेंशियल ईयर समझ गए और ये डोमेस्टिक टेरिटरी समझ गए, लेकिन ये फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज क्या है तो ये समझते हैं। इससे पहले हम समझते हैं कि फाइनल गुड क्या होता है भाई। देखिए, मान लीजिए किसान ने कॉटन पैदा किया, कॉटन, तो वो स्पिनिंग मिल में लेके गया, उसका यार्न बना, ठीक है, कॉटन का यार्न बना, यार्न से क्या बना, मशीन्स के द्वारा क्लोथ बना। अब क्लोथ को फिर डिजाइन करके क्या बनाया उन्होंने, शर्ट बनाई। सर ये चीज जो है इसको बोलते हैं फ्लो ऑफ प्रोडक्शन। क्या बोलते हैं सर? उत्पादन का फ्लो है ना, कि कॉटन से यार्न बना, यार्न से क्लोथ बना, क्लोथ से शर्ट बनी, ये क्या है सर? फ्लो ऑफ प्रोडक्शन है। सर ये जो फाइनल, ये जो शर्ट बनी, अब ये क्या करेगा कंज्यूमर, क्या करेगा, इसको वियर करेगा, पहनेगा। मैं पहनूंगा ये शर्ट जैसे मैंने पहनी है। सर ये जो शर्ट मैंने पहनी है, अब इसको, इसको क्या बोलेंगे, फाइनल गुड। क्यों सर? क्योंकि इसका कुछ अब ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा, इसकी कैरेक्टरिस्टिक में कोई चेंज नहीं किया जाएगा, अब ये मेरे द्वारा कंज्यूम किया जाएगा। यार्न की कैरेक्टरिस्टिक को ट्रांसफॉर्म करके क्लोथ बनाया गया, क्लोथ की ट्रांसफॉर्म करके शर्ट बनाया गया, पर शर्ट को ट्रांसफॉर्म नहीं किया जाएगा अब। तो शर्ट क्या है सर? अब shirt is a final good. और ये क्या है सर? ये है इंटरमीडिएट गुड्स। इतनी चीज क्लियर है या नहीं? तो शर्ट क्या है सर? क्योंकि शर्ट, शर्ट फाइनल गुड क्यों है? क्योंकि उसका कुछ ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा। और ये इंटरमीडिएट गुड क्यों है? क्योंकि सर इनका ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, ये प्रोडक्शन प्रोसेस में हेल्प तो किए, they are like raw material. तो आलू डाला और चिप्स निकाला, सोना नहीं निकाला सर, चिप्स निकाला, आलू डाला पोटैटो और चिप्स निकाला। आलू क्या है सर? इंटरमीडिएट गुड है, और चिप्स हम कंज्यूम करेंगे, तो ये क्या है सर? फाइनल गुड है, क्योंकि इसका कुछ ट्रांसफॉर्मेशन हम नहीं करेंगे। करेक्ट और नॉट? फाइनल गुड समझे या नहीं आप? Final good and intermediate good clear है या नहीं?
सर अगर एक एग्जांपल लीजिए टी, जो चाय की पत्ती आप लेके आते हैं घर में, अगर चाय की पत्ती आप घर में ले आके उसको ट्रांसफॉर्म करेंगे ना, चाय बनाने के लिए ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा। लेकिन सर आप तो अभी कह रहे थे ट्रांसफॉर्म करेंगे तो फाइनल गुड नहीं होगा। सर टी ट्रांसफॉर्म करके आप पीने के लिए यूज कर रहे हैं, अगर आप अपने खुद के कंजम्पशन के लिए यूज कर रहे हैं तो टी फाइनल गुड है। लेकिन अगर आप चाय बनाकर उसको बेच रहे हैं, सेल कर रहे हैं मार्केट में, सेल इन द मार्केट, तब सर जो चाय आपने बनाई, कुल्हड़ वाली चाय, सर वो होगा फाइनल गुड। तो सर समझ रहे हैं ना, दो चीजों पे डिपेंड है कि कंज्यूम कैसे हो रहा है, फाइनल गुड लास्ट में कंज्यूम फाइनल गुड है या नहीं, ये कैसे डिपेंड करेगा कि फाइनल गुड तभी समझ में आएगा कि उसको फर्दर उसका ट्रांसफॉर्मेशन ना हो और या तो वो सेल इन द मार्केट के लिए यूज ना किया जाए, उसको लास्ट में कंज्यूमर यूज करे कंजम्पशन के लिए, सेल करने के लिए यूज ना करे। सेल करने के लिए यूज किया तो जो वो बनाएगा ट्रांसफॉर्म करके वो फाइनल गुड कहलाएगा। छोटी छोटी बारीकियां हैं, इनको समझते चलिए, क्लियर और नॉट? तो फाइनल गुड समझ में आ गया आपको कि उपभोक्ता लास्ट में उसको यूज करेगा अपने पर्पज के लिए या उसका कुछ ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा, इतना क्लियर है या नहीं? इसे बोलते हैं फाइनल गुड्स। तो मैं जब गुड्स बोल रहा हूं तो गुड्स एंड सर्विसेज इंक्लूडेड हैं, तो मैं एक एग्जांपल लेके आपको समझा रहा हूं। तो फाइनल गुड समझ में आया सर? फाइनल गुड में दो तरह के गुड होते हैं, एक होता है कंज्यूमर गुड। सर ये तो आपने समझा ही दिया, सर कंज्यूमर गुड क्या है? कंज्यूम करने के लिए यूज कर रहे हैं, शर्ट पहन लिया, चाय पी ली। और दूसरे तरीके के गुड्स होते हैं सर, वो होते हैं कैपिटल गुड्स। सर ये कैपिटल गुड्स क्या होते हैं? सर कैपिटल गुड्स मतलब मशीन्स, टूल्स, इंप्लीमेंट, जो क्या करेंगे further production of goods and services में हेल्प करेंगे। यानी चिप्स के पैकेट बनाने में वो मशीन आपकी हेल्प करेगी over a long period of time. Machine जो है वो कैपिटल गुड कहलाएगी। क्यों सर? क्योंकि वो उसका ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हो रहा है, वो किसी और प्रोडक्शन प्रोसेस में हेल्प कर रही है, तो उस मशीन को हम क्या बोलेंगे? कैपिटल गुड। तो कैपिटल गुड मतलब capital goods and services included. तो consumer goods and services clear है, कैपिटल गुड्स क्लियर है, तो ये दोनों क्या हैं सर? फाइनल गुड्स हैं। तो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज जो जीपी, GDP की डेफिनेशन में फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज हैं वो क्या हैं sir? Consumer goods and services plus capital goods. This is clear और नॉट? क्लियर है तो आगे बढ़ें। सर मान लीजिए आपके पास चार मशीन पहले से हैं एक फर्म में, और आपने दो मशीन ऐड कर दी इस साल, तो सर ये जो मशीन आपने ऐड की है, एडिशन इन द स्टॉक, आपने जो दो मशीन ऐड की हैं, तो जो ये एडिशन ऑफ कैपिटल है, क्योंकि ये कैपिटल गुड्स हैं, समझिएगा सर, जो ये एडिशन ऑफ कैपिटल है सर, इसको बोलेंगे investment. तो इकोनॉमी में investment इसे बोलते हैं सर। शेयर मार्केट में पैसा लगाना is not investment according to economy. Economy में क्या है investment का मतलब, यहां पर क्या मतलब है, एडिशन टू कैपिटल, यानी जो कैपिटल मशीन है उनमें जो एडिशन कर रहे हैं उसको investment माना जाएगा। तो आपको investment क्लियर है, final goods and services clear है। फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज में क्या आएगा, consumer goods and services plus capital goods, clear और नॉट? तो domestic territory clear, final goods and services clear and accounting year क्या है। तो GDP क्या है सर, कि भारत की बाउंड्री यानी डोमेस्टिक टेरिटरी के भीतर कुल किया गया हुआ total final value of goods and services produced within the boundary of a nation in one year is known as GDP of that nation. Clear और नॉट? तो सर अब लिख लीजिए, डिक्टेट कर देता हूं मैं आपके लिए। Use based classification, classification of final goods and services. तो कैसे हमने क्लासिफाई किया इनको, पहला कंज्यूमर गुड एंड सर्विसेज, दूसरा कैपिटल गुड, और जो प्रोसेस में यूज हो जाता है उसे हम क्या बोलते थे, उसको भी लिख लीजिए। तीसरा intermediate good, goods and services. Definition लिख लीजिए कंज्यूमर गुड्स एंड सर्विसेज की। <clears throat> All those goods and services, all those goods and services which are used for the final satisfaction, which are used for the final satisfaction of consumer is known as consumer goods and services. Capital goods and services में लिख लीजिए, थोड़ा तेज नहीं हो रहा, आप पॉज कर सकते हैं, आराम से लिख सकते हैं। कैपिटल गुड्स एंड सर्विसेज में लिखिए, all those goods which are used for further production of goods and services, which are used for further production of goods and services over a long period of time, over a long period of time is known as capital goods. इसी में लिख लीजिए sir, addition of capital is known as investment. इसी में लिख लीजिए सर, investment क्या है, addition of capital is known as investment.
लिखिए इंटरमीडिएट गुड्स एंड सर्विसेज में लिखिए, all those goods and services which are used for further production of goods and services for sale in the market, all those goods and services which are used for further production of goods and services for the sale in the market but completely utilized during the production process, completely utilized during the production process is known as intermediate goods and services. Like आलू, आलू था ना सर, चिप्स निकाला था, आलू is intermediate goods. Getting और नॉट? इतना क्लियर है? और सर ये सारी डेफिनेशन जो मैंने आपको बताई है, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज, ये डोमेस्टिक टेरिटरी जो बताई है, these are according to system of national, system of income accounting, system of national income, national income accounting, accounting 1992, जो कि रिवाइज्ड हुआ है 2008 में, रिवाइज्ड इन 2008। तो these are according to the system of national income accounting 1992 and revised in 2008। GDP technical और जो क्रूड एग्जांपल से समझाया है वो क्लियर है नहीं, GDP पूरी तरह से क्लियर है या नहीं? यस सर और नो सर, कमेंट बॉक्स में लिखिए। सर थोड़ा ही लिखना है आपको, यस सर और नो सर, हमारी सेटिस्फेक्शन हो जाएगी कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं, लिख दिया करिए। अब सर लिखिए GNP, आपको समझाया था मैंने, GNP की डेफिनेशन लिख लीजिए आप, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट है क्या sir? Total value of, total value of goods and services produced by resident, sir ये आर है हमारा, <laughs> resident of country in a given accounting year is called GNP of that nation. और वो भी लिख लीजिए GDP plus net factor from abroad equal to GNP, जो मैंने आपको समझाया था। इतनी चीज क्लियर हो तो आगे बढ़े। हम्म, ठीक है भाई। सर जो कैपिटल गुड्स मैंने आपको समझाए हैं, कैपिटल गुड्स क्या थे सर? फाइनल गुड्स हैं like machines, but they are used over a long period of time, 10-20 साल उनको यूज करते हैं for the further production of goods and services. यानी चिप्स का पैकेट बनाने में जो मशीन लग रही है उसको 10-20 साल यूज करते हैं सर। सर 10-20 साल में वो कुछ तो खराब होगी, वियर एंड टीयर होता रहेगा ना हर साल, तो सर हर साल हम उसका कुछ ना कुछ पार्ट तो कंज्यूम कर ही ले रहे हैं ना सर। कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए सर 2000 की मशीन है, 2000 की, और उसको 10 साल चलना है, तो हर एक साल में 200 रुपए का कंजम्पशन तो हम कर ही लेंगे सर। तो सर ये जो वैल्यू में लॉस हो रहा है, मशीन थोड़ी खराब हो रही है, जो उसकी वैल्यू में लॉस हो रहा है due to wear and tear, sir इसको बोलते हैं Depreciation. Depreciation का मतलब हुआ sir loss in the value of capital goods due to wear and tear, इसको बोलते हैं Depreciation. तो लिख लीजिए Depreciation क्या है, इजी, ये अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट है अकाउंट करने के लिए कि मशीन जब एक बार पूरी तरह से रिप्लेस की जाए तो पूरा का पूरा मशीन की वैल्यू इंक्लूड करनी पड़ेगी, इसलिए हम क्या करते हैं हर साल थोड़ा थोड़ा इंक्लूड करते रहते हैं, Depreciation में उसको काउंट करते रहते हैं, ठीक है, कि कुछ मशीन का पार्ट खराब हो रहा है तो उसकी जितनी कंज्यूम हो जा रही है एक साल में, अगर उसकी 10 साल चलने की वो है कि 10 साल तक ही चलेगी, तो हम हर साल दो सौ रुपये, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया कि अगर 10 साल चलेगी तो हर, हर साल दो सौ रुपये कंज्यूम हो जाएगी, तो दो सौ रुपये हर साल Depreciation में हम काउंट कर लेंगे कि दो सौ रुपये की उसकी वैल्यू लॉस्ट हो गई है, करेक्ट और नॉट। सर Depreciation लिख लीजिए, loss in the value of, loss in value of capital due to normal wear and tear. तो सर लिख लीजिए due to normal wear and tear is known as depreciation. यहां तक क्लियर है Depreciation. तो सर आपको मैं एग्जांपल समझाता हूं, अब समझिएगा, थोड़ा सा इमेजिन कीजिएगा। मान लीजिए पिछले साल, इसके पिछले साल पूरे देश में चार मशीन थी, चार मशीन थी, ठीक है, कैपिटल गुड्स की बात कर रहे हैं, चार मशीन थी, है ना। इस साल हमने पांच मशीन का प्रोडक्शन किया, मशीन ही बना दी, पांच मशीन बनाई, ठीक है, GDP में इंक्लूड होगा ये पांच मशीन, जितना भी ये फाइनल गुड है, capital goods are the final goods मैंने बताया, तो पांच मशीन इंक्लूड होगी, इसकी जितनी भी वैल्यू होगी GDP में इंक्लूड होगी, इतना समझ रहे हैं आप। तो पिछले साल चार मशीन थी, इस साल हमने पांच मशीन का प्रोडक्शन किया, लेकिन जो पिछले साल चार मशीन थी उसमें एक मशीन खराब हो गई, समझ रहे हैं सर, या ऐसा कहिए चार मशीन का कुछ कुछ पार्ट ऐसा खराब हुआ कि पूरी एक मशीन लग गई उसको, उसकी भरपाई करने में। तो सर अगर नेट निकाला जाए कि नेट कितनी मशीन हमने बनाई इस साल, तो सर कितनी मशीन बनाई होगी इस साल? चार मशीन, क्योंकि एक मशीन तो उन, एक मशीन के सारे पार्ट तो लग गए चार मशीन में, उसकी भरपाई करने में कि वो सही से चलें। तो नेट अगर निकाला जाए कि नेट कितनी मशीन इस साल प्रोडक्ट प्रोड्यूस की है, तो सर क्या होगा? चार मशीन। इतना क्लियर है ना? तो सर अगर GDP में हम Depreciation को माइनस करते हैं, क्योंकि Depreciation ही तो है loss in the wear and tear, तो सर क्या आ जाएगा? Net domestic product.
तो नेट आपने कितना डोमेस्टिकली प्रोड्यूस किया, तो नेट निकालने के लिए क्या कीजिए आप, ग्रॉस में एग्रीगेट में लॉस जो हुआ है वियर एंड टीयर की वजह से, उस Depreciation को माइनस कर दीजिए, तो NDP निकल आएगा, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। क्लियर? तो GDP में अगर Depreciation माइनस किया तो नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट आया। तो अगर हम GNP में, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट में अगर Depreciation को माइनस कर दें तो सर क्या निकल के आएगा, नेट नेशनल प्रोडक्ट। क्लियर? तो सर चार चीजें आपको क्लियर हुई, GDP, GNP, NDP and NNP. ये चार चीजें क्लियर है या नहीं? सर क्लियर है, Depreciation क्लियर है, investment क्लियर है, तो आगे बढ़े, आराम से चलेंगे एकदम। हमको पूरी एक्सरसाइज सर बेस इतना स्ट्रांग बनाना है कि जब भी हमको GDP कोई बताए तो हमको तुरंत याद आना चाहिए, एग्जाम मतलब दिमाग में इमेजिन कर सकें कि गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर, टेक्निकल भी और नॉर्मल भी। तो सर ऐसे पढ़ना है हमको एकदम बारीकी से, क्योंकि सर एग्जाम में बारीकियां बहुत पूछी जाती हैं। पूछ लेगा कि एम्बेसी, कि भारत में जो यूएसए की एम्बेसी में है, जो उनके लोग काम कर रहे हैं वहां पर, वो कहां पर काउंट होगा? चार ऑप्शन आपको दे देंगे। इन सब सवालों के लिए तैयार रहिए, है ना। तो GDP, GNP, NDP, NNP, ये चार चीजें क्लियर हैं। डिक्टेशन भी दे दिया है, टेक्निकल भी समझा दिया है, सब कुछ कर दिया है, ये पूरी तरह से कंप्लीट है। GDP and GNP, NDP, NNP, depreciation and anything. आगे बढ़े सर, आपने बहुत सुना होगा कि GDP, real GDP, यहां पे ऐसे लिखा रहता है GDP real, ऐसे लिखा होता है, यह लिखा होता है सर कांस्टेंट प्राइस, कांस्टेंट प्राइस ऐसे लिखा होता है। या एक तरह की GDP जो आप सुनते होंगे होता होगा nominal GDP, नॉमिनल, या कहते हैं करंट प्राइस में GDP, करंट प्राइस, या बोलते हैं बेस ईयर। सर इन दोनों का मतलब क्या है ये समझते हैं, ठीक है। Sit back and relax, relax your mind. दोनों चीजें आपको बहुत हैवी लग रही है, तुरंत समझ में आ जाएंगी, कुछ भी नहीं है इसमें। देखिए मान लीजिए 2011-12 चल रहा है और पूरे देश में दो क्वांटिटी, दो प्रोडक्ट हैं जो जिनका प्रोडक्शन हो रहा है, दो ही गुड हैं, कोई सर्विसेज नहीं है, दो गुड हैं ए और बी, दो गुड हैं जिसका प्रोडक्शन हो रहा है और उसकी क्वांटिटी है 2011-12 में ए की क्वांटिटी है 100 और बी की क्वांटिटी है 200, यानी ए की क्वांटिटी कितना उत्पादन हुआ, ए का 100 उत्पादन हुआ और बी 200 उत्पादन किया गया। और 2011-12 में इनके प्राइस थे टेन रुपीज एंड ट्वेंटी रुपीज, ठीक है सर। तो GDP कितनी हो जाएगी, टोटल फाइनल वैल्यू कितनी हो जाएगी इनकी? One thousand plus four thousand is equal to five thousand. तो सर GDP कितनी की आ गई दो हज़ार ग्यारह बारह में? पाँच हज़ार की GDP है। करेक्ट और नॉट? इतना क्लियर है? इतना क्लियर है? <clears throat> अब सर आ जाइए आप दो हज़ार बीस, दो हज़ार उन्नीस बीस में, जो पिछला फाइनेंशियल ईयर था। पिछले फाइनेंशियल ईयर में सर ए एंड बी दो ही प्रोडक्ट हो रहे हैं आज भी, ठीक है सर। सिंप्लिसिटी के लिए हम दो ही प्रोडक्ट ले रहे हैं, दो ही गुड ले रहे हैं, ए और बी, ठीक है। इसकी जो क्वांटिटी जो प्रोड्यूस की गई इस 2019-20 में वो थी 200 और इसकी की गई 400। और दो प्राइस हैं, एक प्राइस हम लेंगे सर बेस ईयर का, बेस ईयर में दस रुपए था इसका और बीस ईयर, और इस समय जो प्राइस है वो P2 है, दिख रहा है ना आपको। P2 कितना है, 20 मान लीजिए और 40 मान लीजिए, ठीक है। तो क्वांटिटी कितनी है, 200 और 400। पिछला प्राइस जो था, जो 2011-12 में बेस, उसको बेस ईयर बोलेंगे हम, 2011-12 में जो प्राइस था वो P1, हम P1 के हिसाब से निकालेंगे और एक बार P2 के हिसाब से निकालेंगे GDP. तो सर P1 के हिसाब से GDP निकालेंगे तो कितना आएगा सर, ये 2000 हो जाएगा और ये 8000 हो जाएगा। तो 8000 प्लस 2000 10000, 10000 निकल के आया किसके हिसाब से, किस प्राइस के हिसाब से, 2011-12 में जो प्राइस थे। और इस बार कितना निकल के आएगा, ये 4000 हो जाएगा सर, और ये कितना हो जाएगा 16000। तो कितना हो गया सर, 20000। तो GDP जो इस आज के जो प्राइस हैं 2019-20 में जो प्राइस हैं, जो P2 कहा हमने, उस प्राइस के हिसाब से GDP कितनी निकल के आई, 20000। और जो उस साल की 2011-12 की जो प्राइस थे उसके हिसाब से हमने GDP निकाला तो 10000 निकल के आई। इतना समझ में आया कि नहीं आया? देखिए सर, जो ग्रोथ होती है वो क्या होता है sir, increase in quantity. Sir quantity में कितना इंक्रीज हुआ, यानी दो किलो से चार किलो हो गया तो ग्रोथ कितनी की हुई, दो किलो की हुई ना सर। लेकिन सर उसकी वैल्यू तो नहीं देखेंगे ना कि दो किलो दाम था राइस का पांच रुपए। आप इसी से समझिए, इसी एग्जांपल समझिए। ग्रोथ का मतलब होता है कि क्वांटिटी में कितना इंक्रीज हुआ है, इतना आप समझिए। तो सर अगर हम 2011-12 के हिसाब से देखें, उसके प्राइस के हिसाब से देखें, तो सर ये जो 10,000 निकल के आया है उसमें केवल इसकी GDP 2019-20 की GDP और 2011-12 की GDP में केवल क्वांटिटी की वजह से केवल इंक्रीज आया है या नहीं, केवल क्वांटिटी की वजह से इंक्रीज है या नहीं? सर केवल क्वांटिटी की वजह से इंक्रीज है ना सर, इसीलिए इसको बोलते हैं real GDP. Real GDP का मतलब सर कि आपने बेस ईयर के प्राइस के हिसाब से देखा है कि कितना क्वांटिटी में इंक्रीज हुआ है, तो बेस ईयर के प्राइस के हिसाब से आपने GDP निकाली तो ग्रोथ किसमें दिखेगी आपको, केवल क्वांटिटी में कितना ग्रोथ हुआ। क्यों सर? क्योंकि क्वांटिटी में ही चेंज है। देखिए यहाँ पर क्वांटिटी 100 थी, यहाँ पे 200 है, यहाँ पे 200 थी, यहाँ पे 400 है, तो पूरी 100% का ग्रोथ हुआ है। आप वैसे भी निकालिए, GDP थी 10,000 कब, 2019-20 में, और 2011-12 में थी 5,000, तो इन चेंज कितना का हुआ, 5,000 का, डिवाइडेड बाई ओरिजिनल, ओरिजिनल कितना था 5,000, into hundred. Growth ऐसे निकालते हैं ना sir, change upon initial into hundred. Sir कितने का चेंज निकल के आएगा? हंड्रेड परसेंट का चेंज निकल के आएगा। यानी ये चेंज जो है किसमें है? केवल ग्रोथ में चेंज है, प्राइस की वजह से कोई चेंज नहीं है, क्योंकि प्राइस हमने दोनों के सिमिलर माने हैं। इस GDP को बोलेंगे real GDP या कांस्टेंट प्राइस पे GDP. सर कांस्टेंट प्राइस क्यों ना? क्योंकि प्राइस कांस्टेंट है, बेस ईयर का प्राइस है। और इसी को बोलते हैं, ये यहां पर गलत लिख दिया मैंने, ये बेस ईयर यहां पे, ठीक है सर। रियल कांस्टेंट प्राइस पे GDP या बेस ईयर पे GDP बोलिए, एक ही बात है। सर nominal GDP क्या है? सर nominal GDP का मतलब ये कि जहां पर आपने उस साल के प्राइस के अनुसार आपने GDP कैलकुलेट की है, उस साल 2019-20 में ए बी के क्या प्राइस थे उसके अनुसार की है तो 20,000 आई है। यानी इसमें क्वांटिटी का भी फैक्टर है और प्राइस का भी फैक्टर है। इसे बोलते हैं nominal GDP या GDP एट करंट प्राइस। क्यों सर? क्योंकि करंट प्राइस पे निकाल गई ना कि इस समय 2019-20 में क्या प्राइस है उसका। इतना क्लियर है या नहीं? तो real GDP and nominal GDP. Nominal क्यों? क्योंकि सर प्राइस का इन्फ्लेशन भी देख रहे हैं कि कितना इन्फ्लेशन हुआ है और क्वांटिटी में भी इंक्रीज देख रहे हैं, तो दोनों देख रहे हैं, इसलिए इसको बोलेंगे nominal GDP या GDP एट करंट प्राइस और उसको बोलेंगे real GDP. ठीक है सर। तो अगर किसी ने कहा हमसे कि GDP nominal divide by GDP real into hundred, sir ये क्या आएगा? सर ये यही तो आएगा, चेंज इन द प्राइस, क्योंकि सर दोनों 2019 का है तो क्वांटिटी तो दोनों में सेम होगी, लेकिन सर इसमें करंट प्राइस के अनुसार किया गया है, इसको कांस्टेंट प्राइस बेस ईयर के प्राइस के अनुसार किया गया है, तो केवल प्राइस में जो इंक्रीज होगा उसकी वजह से निकल के आएगा ना ये। तो सर ये इन्फ्लेशन ही तो निकल के आएगा एक्चुअली कि प्राइस कितने बढ़ गए। इसे बोलते हैं सर GDP डिफ्लेटर। GDP डिफ्लेटर समझ गए? GDP डिफ्लेटर क्या है? GDP nominal upon GDP real into hundred, केवल क्वांटिटी। तो सर ये क्या बताएगा GDP डिफ्लेटर? कि पूरी इकोनॉमी में जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं उनके कितने प्राइस इंक्रीज हो गया है, तो पूरी कंट्री पूरे उसका इन्फ्लेशन बता देगा। और जो सीपीआई होता है सर, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, वो sir basket of goods and services को लेता है। तो सर सीपीआई आपको नहीं पता है, कोई बात नहीं, आगे पढ़ेंगे इन्फ्लेशन वाले चैप्टर में। तो सर GDP डिफ्लेटर इन्फ्लेशन बताता है सारे गुड्स एंड सर्विसेज में जितना प्राइस का इंक्रीज हुआ है। और सीपीआई एक बास्केट ऑफ गुड कि कुछ गुड्स ले लेते हैं, कुछ गुड्स इतने हैं, कुछ सर्विसेज इतनी, उसको बास्केट उसका केवल बताता है कि कितना उसमें प्राइस में इंक्रीज हुआ है। GDP डिफ्लेटर समझ में आ रहा है? GDP real, GDP nominal समझ में आई या नहीं? इतना क्लियर है नहीं?
आगे बढ़ें, ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। अब दो चीजें और आपको समझाता हूं मैं। GDP, ये बेस बना रहा हूं मैं आपका पूरा, market price क्या होता है और GDP factor cost क्या होता है, factor cost, ये दो दो चीजें और समझते हैं। तो सर अगर GDP market price और factor cost समझना है तो पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि ये market price और factor cost है क्या। ठीक है, एक एग्जांपल लीजिए, ये है फर्म, यानी ये मेरी कंपनी है और मैं यहाँ पे हेल्दी बिस्किट बना रहा हूं। क्या बना रहा हूं sir? Healthy biscuit, biscuit biscuit, diamond biscuit, diamond biscuit, <laughs> जब भी मन हो खा लो। तो सर ये मैं हेल्दी बिस्किट बना रहा हूं यहाँ पर और मेरी कंपनी का नाम है टी वाई कंपनी, Tushant Yadav company. Sir ये कंपनी में जितना भी रॉ मटेरियल, जितना भी मशीन वशीन, जितना भी लेबर का कॉस्ट, सबका कॉस्ट मिला के आठ रुपए का कॉस्ट पड़ा हमको एक पैकेट का बिस्किट का, और उसमें मैंने दो रुपए अपना प्रॉफिट का मार्जिन रखा। तो यहां पर कितना, जब इस फैक्ट्री से ये निकलेगा तो कितने रुपए का होगा? दस रुपए का एक पैकेट होगा बिस्किट का। फैक्ट्री से निकला तो दस रुपए का होगा, क्योंकि आठ रुपए जितनी कॉस्ट लगी, लेबर को जितना भी हमने पैसा दिया, जितना रॉ मटेरियल लगा, तो एक बिस्किट में आठ रुपए का हमको ये सब कुछ लग गया और दो रुपए मेरा मुनाफा है, तो दस रुपए क्या हो गया सर, ये फैक्ट्री से जो निकला ये दस रुपए हो गया। अब इसको हमको पहुंचाना है अपनी बगल वाली पड़ोसी की किराना वाली शॉप पे, जहां से हम ये बिस्किट खरीदेंगे, प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चे ये बिस्किट खरीदेंगे। उस शॉप तक पहुंचाने में आप गवर्नमेंट की रोड का यूज करेंगे, तो गवर्नमेंट कहेगी भैया टैक्स भरो, तो आप टैक्स देना पड़ेगा आपको, तो आप जीएसटी देंगे, इनडायरेक्ट टैक्स देंगे या नहीं देंगे? तो मान लीजिए आपने तीन रुपए का इनडायरेक्ट टैक्स दिया, ठीक है, लेकिन सरकार ये भी कह रही है कि आप तो हेल्दी बिस्किट बना रहे हैं, इतना अच्छा बिस्किट लोग खाएंगे तो स्वस्थ होंगे, हम आपको सब्सिडी भी देंगे ताकि इसका दाम कम हो तो लोग ज्यादा खरीदें, तो हम आपको सब्सिडी भी देंगे। तो सरकार ने कहा कि हमको आपको एक रुपए की सब्सिडी देंगे। बहुत कंजूस है सरकार, हर एक पैकेट पे एक रुपए की सब्सिडी। तो सर टोटल कितना वैल्यू हो गया इसका, दस तीन तेरह और एक माइनस किया तो बारह। सर ये बारह जो होगा ये हम शॉप वाले को देंगे एक बिस्किट का पैकेट खरीदने के लिए। तो सर ये जो बारह है ये है market price, और सर ये जो फैक्ट्री से निकला हुआ कॉस्ट है without taxes and subsidy, government का जब तक इन्वॉल्वमेंट नहीं था, ये जो फैक्ट्री से निकल के आया, इसलिए इस दस रुपए को बोलेंगे हम factor cost. तो factor cost क्या है? आठ प्लस दो दस रुपए, क्योंकि फैक्ट्री से जितना निकला और फिर गवर्नमेंट का उसमें इनडायरेक्ट टैक्स और सब्सिडी इंक्लूड कर देंगे, तो जो वो मार्केट में जो आप लेने जाएंगे उसे बोलेंगे हम market price. तो GDP में जो हमने ए और बी की जो प्राइस लिए थे, पहले factor cost लिया जाता था, तो उसकी वजह से जो आता था वो आता था GDP at the factor cost. लेकिन अब जो होता है GDP, अब जो GDP निकाली जाती है राइट नाउ, वो होती है GDP एट market price.
Market price का मतलब सर क्या, ये GDP में जो प्राइस इंक्लूड करेंगे कमोडिटी का, ए एंड बी का गुड्स का, वो जो प्राइस P2 होगा ना या P1 होगा ना, वो सर market price होगा, वो फैक्ट्री वाला factor cost नहीं होगा। तो GDP तब जब निकल के आएगी उसे बोलेंगे हम GDP एट market price. तो factor cost और market price क्लियर है। तो GDP, अब जो GDP होगी उसको हम कैसे लिख सकते हैं कि real GDP अगर हमने उस समय के 2011-12 के प्राइस की GDP निकाली तो रियल होगी, और उस समय के market price के हिसाब से निकाला तो क्या होगा, GDP real market price. Clear और नॉट? factor cost और market price समझ, समझ में आया नहीं? क्लियर? सर market price की डेफिनेशन लिख लीजिए आप, GDP सर जो market price होता है डेफिनेशन लिख लीजिए, कोई बात नहीं, थोड़ा सा कॉपी भर लीजिए। लिखिए, when GDP is calculated including the value of, when मैं लिख देता हूं, when GDP is calculated including the value of net indirect tax। Sir इसका मतलब क्या हुआ, नेट इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब यानी indirect tax माइनस सब्सिडी, तो हमने नेट निकाल दिया उसका, ठीक है, इसी को नेट बोल दिया, net indirect tax, then it is GDP at market price. Clear और नॉट? तो सर आपको कितना चीज समझ में आ गया है, GDP समझ में आ गया, GNP, NDP, NNP, depreciation, investment, final goods and services में consumer goods, capital goods, intermediate goods, GDP real, GDP nominal, current price, constant price and GDP at market price, GDP at factor cost. इतनी चीजें, इतना बेस आपने बनाया या नहीं बनाया? कोई प्रॉब्लम हो, कोई किसी भी तरह का सवाल हो, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए या मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहां पे कुछ भी सवाल आप पूछिए, मैं रिप्लाई जरूर करता हूं, मैं पूरी कोशिश करता हूं रिप्लाई करने की। आपका आंसर वैलिड है, मैं आपको आंसर जरूर दूंगा। आइए थोड़ी फिगर्स की बात कर लेते हैं। सर जो GDP real है 2019-20 में वो है सर 145.66 लाख करोड़। सर ये लाख करोड़, सर ये क्या होता है? <laughs> सर बताऊंगा आपको। GDP जो नॉमिनल है 2019-20 में वो है लगभग 2.94 ट्रिलियन डॉलर, यानी लगभग लगभग सर 203 लाख करोड़। सर ये आपने चेंज कैसे किया, सब बताएंगे सर, पहले आप फैक्चुअल इंफॉर्मेशन लिख लीजिए कि ये है, दिख नहीं रहा। <clears throat> सर देखिए, एक, एक मिलियन में होते हैं दस लाख, एक बिलियन में होते हैं हजार मिलियन, और एक हजार बिलियन में एक ट्रिलियन होता है। ठीक है, ये आप पहले कन्वर्जन सीख लीजिए। एक मिलियन में दस लाख, एक बिलियन में हजार मिलियन और हजार बिलियन में एक ट्रिलियन। सर अगर आपको मैं कहूं कि एक लाख करोड़ लिख के दिखाइए, उसमें कितने जीरो होंगे, तो क्या आप लिख पाएंगे? कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कितने जीरो होंगे एक लाख करोड़ में। सर कैसे लिखेंगे, ट्रिक समझिए। पहले करोड़ लिखिए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़। सही लिखा ना? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़। ये एक करोड़ बन गया सर। ये यहां पर केवल एक के ऊपर गोला कीजिए, यहां पर लिख देता हूं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़। सर ये एक करोड़ बना। इस एक की जगह अगर आप पांच रख देंगे तो कितना बन जाएगा? पांच करोड़। इसकी जगह अगर दस रख देंगे तो कितना बन जाएगा? दस करोड़। इसकी जगह एक की जगह जितनी भी वैल्यू आप रखेंगे उतने करोड़ बन जाएगा या नहीं बन जाएगा? सर अगर एक की जगह आप एक लाख रख दें, एक लाख कैसे रखेंगे? पहले एक लाख लिखिए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख। एक लाख लिख दिया एक की जगह, ये एक की जगह यहां पे ये लिख दिया और बाकी जीरो लगाइए। कितने थे? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, सात ही है ना। ये सर क्या है? अब इसको क्या बोलेंगे? एक था तो एक करोड़ बोलते थे, अब यहां पे एक लाख है तो क्या बोलेंगे? एक लाख करोड़। तो कितने जीरो हैं सर? बारह होंगे। तो बारह जीरो होते हैं एक लाख करोड़ में। ठीक है। और सर अगर आप ट्रिलियन को करोड़ में लाइए, ट्रिलियन को एक ट्रिलियन में, तो सर एक ट्रिलियन में हजार बिलियन, तो हजार बिलियन है ना, और एक बिलियन में हजार मिलियन, तो कितने? इतने मिलियन, इतने मिलियन में कितने लाख? इतने लाख। तो सर इतने लाख बन गया। लाख में कितने जीरो होते हैं? तो द, सर दस लाख हो गया ना ये, यहाँ पे दस लाख। तो इस दस लाख को लिख लीजिए, कैसे लिखेंगे? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख में दस लाख। तो सर इतने लाख हो गए। आप सर काउंट कर लीजिए कितने जीरो होंगे। सर ये तीन तीन छः, तीन नौ, दस, दो बारह, बारह जीरो। सर कहने का मतलब एक ट्रिलियन, इतनी साइज मैंने इसलिए करवाई कि एक ट्रिलियन एक लाख करोड़ के बराबर होता है। सर अगर एक ट्रिलियन एक लाख करोड़ के बराबर है तो अगर 2.94 है, वैसे हम 3 मान लेते हैं, 3 ट्रिलियन, थ्री ट्रिलियन डॉलर है ना, तो तीन लाख करोड़ डॉलर हुआ, और तीन लाख करोड़ को हम रुपए में चेंज करेंगे तो डॉलर वाला कन्वर्जन सत्तर रुपए मान लेते हैं, एक dollar equal to seventy rupees, तो सर कितना जाएगा, दो सौ दस लाख करोड़ रुपए। सर इसीलिए मैंने आपको बताया GDP जो नॉमिनल है वो लगभग लगभग दो सौ तीन लाख करोड़ रुपए है, और जो रियल है वो है एक सौ पैंतालीस दशमलव छह छह लाख करोड़ रुपए। कन्वर्जन सीख गए सर। इसको जानना इसलिए जरूरी है, जब आपसे कहा जाएगा इस प्रोजेक्ट के लिए इतना पैसा लगा, आप कंपेयर कर पाएंगे कि GDP इतनी है उसका इतना परसेंट लग गया, डिफेंस में इतना खर्चा होगा, इतने लाख करोड़ रुपए का खर्चा हो रहा है, तो आप किससे कंपेयर करेंगे, ऐसे रैंडमली आप कैसे कंपेयर करेंगे। इसलिए आपको ये जानना जरूरी है कि GDP कितनी है तो उसके कितना परसेंट डिफेंस में, कितना सब्सिडी में जा रहा है। तो जो लाख करोड़ वाली जो ये अमाउंट होता है ना, वो समझ में ऐसे ही आएगा कंपैरिजन से। तो फैक्चुअल डेटा तो वो था, लेकिन कॉन्सेप्ट अंदर निहित ये था। बताने का मतलब ये है कि GDP है इतनी, कोई बात नहीं, फैक्चुअल है, कोई मतलब नहीं है, लेकिन मतलब क्यों है, क्योंकि हमें कंपेयर करना है। इतना क्लियर है? तो ये फिगर्स हो गए। तो अगर इन फिगर्स की बात करें, इस हिसाब से इंडिया वर्ल्ड की फिफ्थ लार्जेस्ट GDP में आता है। तो दुनिया की, विश्व की सबसे पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, लार्जेस्ट, सबसे बड़ी, पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, मैं दोबारा लिख देता हूं लार्जेस्ट, पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था इंडिया है। तो सर सबसे बड़ी कौन है? यूएसए, उसके बाद China, then Japan, then Germany, फिर इंडिया। और इंडिया ने दो को पीछे कर दिया है, यूके एंड फ्रांस को पीछे कर दिया। पहले इंडिया सातवें नंबर पे था, अब इंडिया की पहले सातवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था थी, अब पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। इतना क्लियर है नहीं? ठीक है, तो आपको फिगर्स भी पता चल गए, आपको कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया, माफ कीजिएगा, इतना क्लियर है सर। अगली क्लास में हम समझेंगे कि GDP पीपीपी के अनुसार कितना है, या इसी क्लास में समझे सर? इसी क्लास में समझ लेते हैं। चलिए सर, ये पीपीपी क्या है? सर ये पीपीपी है purchasing power parity. Sir purchasing power का मतलब क्या हुआ कि रुपए की, अगर हम अपनी करेंसी की बात करें, रुपए की खरीदने की क्षमता कितनी है, यानी एक नोट लेके जाइए, अब इसको मत थोड़ा महसूस कीजिए, आप एक नोट लेके गए, अब आपको दो किलो आलू मिला, ठीक है, और आप यहीं पर ये बास्केट पूरा फुल ऑफ नोट लेके गए, पूरी आपने अटैची फिल करके आप नोट लेके गए, तब आपको दो केजी आलू मिला। सर किस नोट की परचेजिंग पावर परचेजिंग पावर ज्यादा है? एक नोट दिया और दो किलो मिल गया, किसकी ज्यादा है परचेजिंग पावर? एक नोट वाले की। इतना लेके गए और दो किलो आलू मिला, तो उस नोट की परचेजिंग पावर बहुत कम है। परचेजिंग पावर समझ में आ गया? अब सर ये purchasing power parity है क्या? सर हमारा मान लीजिए एक्सचेंज रेट है एक dollar equal to sixty rupee, जो नॉर्मल एक्सचेंज रेट होता है वो ये है, है ना। अभी मान लेते हैं, या आप इसको सिक्सटी एट कर लीजिए फॉर कन्वीनियंस, ठीक है। सर यहां पर इंडिया में एक आप मान लीजिए एप्पल की वैल्यू है सेवनटीन रुपीस, तो सर इंडिया में कितने आप एप्पल खरीद लेंगे सिक्सटी एट रुपीस में? चार, चार एप्पल खरीद लेंगे। लेकिन यूएसए में केवल उसका एक डॉलर, यूएसए का एक डॉलर एक ही एप्पल खरीद पाता है। तो एक एप्पल की कीमत यूएसए में एक डॉलर है और इंडिया में सत्रह रुपए है। यानी हम अपने एक डॉलर, अगर कोई वहां से एक डॉलर लेके इंडिया आएगा तो सर वो इसी उसी एक डॉलर में जो एक, एक एप्पल खरीदता था वहां पर, इंडिया आके वो चार एप्पल खरीद लेगा। तो सर कहां पर उसकी परचेजिंग पावर ज्यादा हुई डॉलर की, इंडिया में या वहां पर? तो वहां पर एक नोट लेके गया एक डॉलर का, उसको एक एप्पल मिला। इंडिया में आया एक डॉलर लेके गया, चार एप्पल मिले। क्यों? क्योंकि सिक्सटी एट रुपीज है उसका कन्वर्जन रेट। तो अगर उसकी परचेजिंग पावर के हिसाब से देखें कि दोनों जगह एक ही एप्पल लें तो कन्वर्जन रेट क्या होगा सर? कन्वर्जन कितना होगा? एक dollar equal to seventeen rupees. अगर परचेजिंग खरीदने की क्षमता देखें तो हमारे सत्रह रुपए में जितना एप्पल आ रहा है उनके एक डॉलर में आ रहा है, तो दोनों की वैल्यू बराबर हुई ना। तो एक डॉलर पीपीपी के अनुसार कितना होना चाहिए? सेवनटीन रुपीज के अनुसार होना चाहिए। और अगर पीपीपी से अगर GDP देखें तो सर चार गुना हमारी GDP बढ़ जाएगी, नहीं बढ़ जाएगी? सत्रह चौको अड़सठ, तो चार टाइम्स बढ़ गई GDP. और इस हिसाब से GDP at PPP conversion rate के हिसाब से सर हम वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट GDP अर्थव्यवस्था है, थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है हमारे पास। किसके अनुसार? पीपीपी purchasing power parity के हिसाब से। और अगर पीपीपी के अनुसार देखें सबसे बड़ी किसकी है सर? चाइना की, देन यूएसए, देन इंडिया। अगर पीपीपी के अनुसार काउंट करें, पीपीपी एक्सचेंज रेट को ध्यान में रखते हुए, सर पीपीपी एक्सचेंज रेट में परचेजिंग पावर देखते हैं उस पैसे का, उस नोट का। पीपीपी क्लियर हुआ या नहीं? तो वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है इंडिया पीपीपी के अनुसार, और चाइना है पहले नंबर पे। अगर वैसे नॉर्मल कन्वर्जन रेट जो है एक रुपए इक्वल टू सत्तर, एक डॉलर इक्वल टू सत्तर रुपए, इकहत्तर रुपए जो भी चल रहा है इस समय, उसके अनुसार क्या है? We are the fifth largest GDP.
Got it और नॉट? तो दोनों समझ में आया आपको, GDP एट एक्सचेंज रेट जो भी चल रहा है और GDP at PPP, we are the third largest GDP in the whole world, we are the fifth, uh, third largest economy in the whole world, अर्थव्यवस्था है तीसरी सबसे बड़ी, we have the third largest GDP. Sir दो चीजें आपको क्लियर हुई, पीपीपी GDP पे और वैसे दोनों क्लियर हैं या नहीं? यस सर और नो सर। आज के लिए इतना काफी है सर। अगली क्लास में हम पढ़ेंगे कि सर GDP जो है मेथड ऑफ कैलकुलेशन कैसे कैलकुलेट करते हैं, production method, income method, expenditure method, ये मेथड ऑफ कैलकुलेशन देखेंगे। GDP as a concept of development सही है या नहीं ये देखेंगे, और ग्रोथ वर्सेस डेवलपमेंट के कॉन्सेप्ट को हम समझेंगे। ठीक है, तो तीन चीजें अगले नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे। तो आज की वीडियो आपको कैसे लगी हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अपना हमको जो आपको समझ नहीं आया वो वहां पर जरूर लिखिएगा। तो कमेंट थ्रेड में आपकी ये जिम्मेदारी है कि आपको जो समझ में नहीं आए वो जरूर लिखें, ताकि मैं अगले लेक्चर में आपको उसको समझाऊंगा या मैं आपको आंसर टेलीग्राम में आंसर दे के समझाऊंगा। तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। एक second sir, let me give you, sir ये मेरा चैनल है hope Tushant yadav, इसको जरूर सब्सक्राइब करें और लाइक जरूर करें वीडियो को, और इस इनिशिएटिव को शेयर जरूर करें। सर इस पैंडेमिक के सिचुएशन में अगर आपने किसी एक व्यक्ति की भी हेल्प कर दी ना सर, तो आपका जीवन एकदम सार्थक है। सर इतना शेयर करें इस वीडियो को कि जो नीडी है उस तक ये वीडियो समझ पहुंच सके, जिसके पास पैसे नहीं है कोचिंग के, जो कोचिंग अटेंड नहीं कर पाता, उसको भी आपकी तरह आईएएस बनना है या कुछ भी बनना है उसको, उसको भी आप हेल्प कीजिए। अगर आपने उसकी हेल्प कर दी तो आपने अपना जीवन का मोटिव पूरा कर लिया, सार्थक है आपका जीवन। सर मेरा जो इनिशिएटिव है, आ, हमारी सर ये हैशटैग जो stop the commercialisation of equation है, एजुकेशन है, इसको ध्यान में रखते हुए सर आप इस इनिशिएटिव को और बढ़ाएं, लोगों तक शेयर करें और इस चैनल को अपना प्यार जरूर देते रहें। अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो दूसरों को भी बताएं कि कॉन्सेप्ट सही है, समझ में आ रहे हैं तो बताएं। ठीक है सर, तो ये मेरी TELEGRAM LINK है, इससे जरूर जुड़ जाइए। यहाँ पर मैं पीडीएफ भी अपलोड कर दूंगा, पर आप नोटबुक, हैंड रिटन नोट्स जरूर लिखें। मैं आपको इसीलिए डिक्टेट करके लिखवा रहा हूं सर। आपके द्वारा लिखे गए नोट्स आपको ज़्यादा मेमोरी देंगे, आपकी मेमोरी में ज़्यादा समय तक वो टिके रहेंगे, इसलिए हैंड से जरूर लिखिए नोट, अपनी नोटबुक बनाइए और लिखिए। पीडीएफ में अपलोड कर दूंगा, do not worry about that. तो TELEGRAM LINK से जरूर जुड़ें और यहाँ पे जो भी आपको क्वेरीज हैं वो आप जरूर यहाँ पे पूछें, मैं आपकी सारी क्वेरी हल करूंगा। तो आज के लिए इतना ही, thank you, नमस्ते, जय हिंद।